आप देख रहे हैं जी बिजनिस और शाम चार बजे की तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं हूँ स्वाती रायना मुंबई की रफतार पर बारिश का ब्रेक लग चुका है शुक्रबार तक अब रहना है आपको सावधान महराश्ट समेक मुंबई में मौनसून ने जोरदार दस्तक दी है मुंबई में सुमवार की रात से ही लगातार बारिश हो रही है आपको बताएं आलम ये है कि हर जगा पानी ही पानी सडकों पर नजर आ रहा है तस्वीरे हम आपको चार जगहों की दिखा रहे है सायन, कुरला, वडाला, अंधेरी हर जगा देखो वहाँ पर बरसात का पानी सडकों पर जमा हो गया है मौसर विभाग ने मुंबाई ठाने पालगर में बारिश का अलर्ट जारी किया है और कहा है कि शुक्रबार तक सावधान रहना है क्यूंकि इन इलाकों में भारी बारिश की संभावना है वही मुसर अधार बारिश के चलते महराश्य सरकार पूरी तरह अलर्ट मोड में है महराश्य के मुख्यमंत्री एकनाश रिंदे ने प्रशासन और NDRF की टीमों को हर स्थिती से निपटने के लिए तयार रहने के लिए कह दिया है तो भारी बारिश पर प्रशासन अलर्ट है और साथ ही शुक्रवार तक भी ये पूरी तरह एतियाद बरतने की सलहा IMD की तरफ से भी आई है मुंबई की बारिश पर पूरे अपडेट के साथ हमारे साथ दो समवादाता सुबोध मुशा और एशा कोटक जुड़ चुके हैं सुबोध सबसे पहले आप से जानना चाहेंगे इस वक्त मुंबई में बारिश का क्या हाल है वैसे क्या हाल पूछे क्योंकि हर साल कुछ यही स्थिती हमें देखने को मिलती है आप इस वक्त सीलिंग पर है और यहाँ पर मरीन ड्राइब पर है माफ कीजियो वहाँ पर लोग आम तोर पर मौनसून के मौसम में आते हैं मज़े लेने के लिए लेकिन साथ ही एहतियाद भी बरतना जरूरी है अभी फिलाल अपने आसपास की स्थिती हमें बताईए देखें सबसे पहले तो यह मैं बता दू कि मुंबई के मरीन ड्राइब में इस समय काफी खुशनुमा जो है माहौल है और मैं आपको अपने पीछे का जो है नजारा पहले दिखाना चाहता हूँ काफी खुशूरत है किस तरह से जो ब्लैक क्लाउड्स है वो नीचे है और जो यहां की इमारते हैं उनके उपर ब्लैक क्लाउड्स है आपको यह भी बता दू कि मौसम विभाग ने बताया है कि अभी तकरीबन तीन बच के त्रेपन मिनट पे जो हाई टाइड है वो आ चुका है और यह हाई टाइड से धीरे धीरे यह समंदर का जो पानी है और ज्यादा जो तेजी से बाहर आने लगेगा उसके बाद जो यहां के सुरक्षा जो कर्मी है लोगों को यहां से हटाने लगेंगे लेकिन फिलहाल आपको मैं बता दू कि अभी फिलहाल लोग यहाँ पे बारिस के साथ साथ जो समंदर का जो किनारा है जहाँ पर ये लहरे आ रही है उसका जो है मजा ले रहे हैं यहाँ पर जो बहुत सारी चीजे हैं चाहें वो भुटाखाना हो या फिर बाकी जो इंजोयमेंट है च्छतरी लेकर के भी लोग खड़े हैं आपको मैं बता दू कल रात से काफी तेज बारिस जो हो रही थी जिसको लेकर के मौसम विभाग ने कहा है कि Friday तक ये लगातार बारिस होती रहेगी रुक रुक के बारिस हो रही है लेकिन कल रात से काफी होने की वज़े से पूरे मु पुलकात करने वाले हैं और जाजा लेने वाले हैं जी बिल्कु जबोद तो मरीन ड्राइव की तस्वीरे सुबोद आपको दिखा रहे हैं लोग यहां पर और खास तौर पर सेलानी मौनसून के मौसम में आपर आते हैं घुमने फिरने के लिए लेकिन आपको एहतियाद भी बड़तने के ज़रू तो